हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप सभी का अड्डा 24/7 पे। मेरा नाम है अभिनीत सिंह। तो गाइस जैसा कि उम्मीद है आज आप लोग एकदम जो क्वेश्चन है उसका गर्दा उड़ा के आए होंगे। जी हाँ, तो देखिए आज जो एग्जाम है वो ओवर हो चुका है आपका इलेक्ट्रिकल का डिग्री वालों का जो शिफ्ट वन है आपका जेईएन का। तो गाइज यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि कितना आपका जो कट ऑफ है वो रहा, पेपर का जो लेवल है वो कैसा रहा, मॉडरेट रहा या फिर आपका मॉडरेट से ज़्यादा रहा या फिर एवरेज रहा। ठीक है, तो यहाँ पे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल यानी कि मैं और गिरधारी सर आपको दोनों ही यहाँ पे टेक्निकल और जो नॉन टेक है इसका जो रेशियो है वो बताइए कि क्या कैसा रहा। तो फटाफट से गाइज आप लोग यहाँ पे कमेंट करके बताइए कि आपका जो पेपर है वो कैसा रहा। बताइए फटाफट से यहाँ पे कमेंट करके सारे लोग, कैसा रहा आपका पेपर, कैसा रहा आपका पेपर। नमस्कार नमस्कार राहुल नमस्कार। बताइए भाई पेपर कैसा रहा, गर्दा उड़ाया कि नहीं उड़ाया पेपर का, फटाफट से बताइएगा कमेंट करके। और यार गाइस ना फटाफट से एक बार सारे लोग शेयर कर दीजिएगा जल्दी से जल्दी, जिससे यहाँ पे जो एग्जाम का एनालिसिस होने जा रहा है इससे सभी लोग जो है वो जुड़ पाए। तो फटाफट से शेयर कर दीजिएगा। तो राहुल भाई एकदम बता रहे हैं कि एकदम मतलब गर्दा उड़ा दिया, दैट्स वेरी गुड भाई, होना भी चाहिए है ना। तो यहाँ पे चलिए सीधा क्या कहते हैं सर, पेपर को खोला जाए या फिर थोड़ा सा और वेट किया जाए लोगों का?
थोड़ा सर वेट कर लेते हैं, फिर उसके बाद खोलते हैं पेपर को। और कैसा रहा जीके का, नॉन टेक्निकल कैसा हुआ आपका?
ओके गाइस, तो
आज का भी पेपर अच्छा आया सर। आ, मेरा तो कल है सर जयपुर, तो जरूर देख के जाना।
<laughs> अच्छा आपका कल है, फिर तो मतलब आपके लिए भाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हाँ
जिनका कल है वो तो मतलब आज जरूर देख के जाएं, क्योंकि यहाँ पे सर आपको बताएंगे कि आपका जो नॉन टेक का पोर्शन है वो कैसा रहा गाइज, है ना। तो फटाफट से यहाँ पे देखिए जो पोल है इसमें कमेंट बॉक्स में पोल डाल दिया गया है कि जो पेपर है उसका आपको लेवल क्या लगा, <clears throat> मॉडरेट लगा, इजी लगा या फिर एवरेज लगा। देखिए तो सबसे पहले तो फटाफट से यार बताइएगा कि कैसा रहा आप लोगों का पेपर, बिट फास्ट। उसके बाद यहाँ पे जो एग्जाम है उसकी एनालिसिस देखेंगे कि और जो एक प्रिडिक्ट है ना कट ऑफ की बेस्ड ऑन योर फीडबैक, जैसा जैसा आप लोगों का फीडबैक आता जाएगा वैसे वैसे हम यहाँ पे बता पाएंगे कि आपका जो एग्जाम है, एग्जाम का जो कट ऑफ है वो आपका क्या रहेगा। तो फटाफट से गाइज एक बार शेयर कर दीजिएगा दूसरों को, अपने भी ग्रुप में जो भी जिसका ग्रुप है ना सारे कलीग्स को अपना शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा जो पेपर है इसको ओपन कर लेते हैं।
बिल्कुल सर।
तो गाइस देखिए ये रहा आपका पेपर, और ये जो पेपर है आपका भाई देखिए, तो यहाँ पे सबसे पहले नॉन टेक से स्टार्ट करेंगे। तो <laughs> भाई देखिए नॉन टेक मेरा तो बहुत ज़्यादा अच्छा है नहीं है, फिर भी यहाँ पे कोशिश करूंगा कि एक आध दो आंसर बता सके। तो पहला ही जो क्वेश्चन है वो आपका मत्स्य जनपद का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है। तो देखिए ये तो थोड़ा सा मुझे भी याद है सर, आई थिंक यजुर्वेद इसका राइट आंसर है क्या?
हाँ नहीं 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 सर ये
<laughs> मुझे तो मतलब पता नहीं है, चलिए सर ही बताएंगे यहाँ पे।
हाँ देखो ये पता है ये क्वेश्चन आ कहाँ से रहे, पहली बात तो ये क्वेश्चन जो RPSC की नई राजस्थान की बुक से इनको बताया था सर, ये करके जाना जरूर, और लास्ट में एक सेशन भी लिया था इसका।
और जो साथ साथ में सर ये भी देख देखिए देखिए भाई मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो गिरधारी सर का जो लिस्ट है ना जीएस का, उसको फॉलो कर लीजिएगा, आपको वहीं से मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे।
जैसे मान लो आपका इस बार कुछ रह गया हो किसी कारण से, जब भी अगली बार हो तो अच्छे से है ना प्रिपेयर करके रखना, क्योंकि ये टॉपिक जो पिछली बार सर जो पेपर आया था ना इसी के अकॉर्डिंग आज भी ऐसे ही है।
हम्म हम्म।
यहाँ से शिलालेख से क्वेश्चन पूछे जो आना तय था, इसके अलावा सभ्यता से पूछे, यानी एंशियंट जो हिस्ट्री है ना राजस्थान की, उसमें शिलालेख हो गए, सिक्के हो गए, और इसके अलावा जो सभ्यताएं होगी वहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, और यहीं से क्वेश्चन टफ होते हैं सर।
देखिए तो भाई देखिए जो लोग अभी दूसरे शिफ्ट में जाने वाले हैं वो एक बार जो सर बताते हैं कि जो कल्चर के ऊपर जो क्वेश्चन है ना उनको प्लीज एक बार कर लीजिएगा।
हाँ ये टॉपिक जरूर करके जाएं। बाकी राजस्थान की जो एक मैराथन ली थी जिसके अंदर मैंने आपको राजस्थान मॉडर्न हिस्ट्री का मोटा मोटा तीस मिनट के अंदर जो क्रक्स बताया था वो क्वेश्चन कम से कम पांच छह आ गए, ठीक है। और पॉलिटी बहुत बेसिक आ रही है, कल सर राज्यपाल बोला था, राज्यपाल का आ गया आज।
देखिए भाई तो देखिए सर जो वो आपको बता रहे हैं ना,
तो जो उस टाइम मैंने ली थी ना मैराथन क्लास, उसके अंदर जो पॉलिटी और मैंने जो राजस्थान मॉडर्न हिस्ट्री का जो क्रक्स दिया था ना, उसको आप एक बार पढ़ लो, आपके दस क्वेश्चन जो अगली शिफ्ट के अंदर पक्का आएंगे श्योर।
बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन है आपका कि राजस्थान के निम्नलिखित राज्यपालों में से किनकी मृत्यु पद पर रहते हुए हुई थी।
हाँ तो एनडीएसपी इसकी ट्रिक है, जहां पर दरबारा सिंह, निर्मल चंद जैन, शैलेंद्र कुमार सिंह, तो ये सर कैलाशपति मिश्र नहीं है।
देखिए भाई यहाँ पे मतलब वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है यार, मतलब
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही सीधा बताया था, एनडीएसपी ट्रिक है इसकी, सिंपल सी बात है ये।
तो मुझे पूरी उम्मीद है गाइस कि अगर आप लोगों ने यहाँ पे अगर गिरधारी सर की जो लेक्चर थी और इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की थी सर ने कि एक डेडिकेटेडली आपके लिए जो प्लेलिस्ट था वो बनाया गया था, है ना।
बिल्कुल
और वहां से देखिए सारे के सारे क्वेश्चन है वो आपके आ रहे हैं कि जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देखिए कितना सिंपल सा है।
इसको अपन ऐसे कर लें तो सर ये थोड़ा बड़ा दिख जाएगा।
और यहाँ हाँ ओके, और यहाँ पे देखिए ये सर वाकल, मेशवा, हथिमती सहायक नदियां है।
हाँ हाँ मैं स्वाद में रिपीट हुआ है,
तो देखिए I think ये कल भी आया था क्या सर?
बिल्कुल नहीं, ये जैन का रिपीट हुआ पिछली बार का पेपर।
अच्छा पिछली बार का रिपीटेड क्वेश्चन है।
हाँ
तो गाइस देखिए मैंने भी तो आपको बताया था कि आपके जितने भी प्रीवियस ईयर एग्जाम के क्वेश्चन है उसको जरूर करके जाएं।
बिल्कुल,
यहाँ पे क्वेश्चन देखिए रिपीट हो रहा है आपके रिपीटेडली। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे देखिए, और ये तो देखो हो गया।
ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सर दूसरी तीसरी दूसरी क्लास के अंदर ही बोला था कि ये आएगा, और ये देख लो सीधा सीधा, मतलब इसमें तो सिर्फ इतना सा पूछा, मैंने बताया था कि किसने बनाया था यहां तक।
देखिए भाई चांद बावड़ी, त्रिमुखी और नौलखा और देखिए भाई तो मतलब शानदार तरीके से भाई अगर आपने प्रॉपरली जो लेक्चर है सर के अटेंड किए होंगे तो एकदम भाई गर्दा उड़ा के आए होंगे। और कमेंट करके यार फटाफट से बताइए अभी।
कि सर राजस्थान में यही समस्या है कि ये लोग वहां पढ़ते हैं, पता नहीं जहां इनको मतलब ही नहीं है, ऐसी टेस्ट सीरीजों में फंस जाते हैं जहां से आ, अब देखना इनके क्या कमेंट आते हैं।
देखिए मैं आप लोगों को ये चीज हमेशा पहले से बताया,
क्योंकि मैंने भी इंजीनियरिंग कर रखी है और इस जीके को तो पूरा जिया है। अब देखो जिसने इंजीनियरिंग कर रखी है उसको जीके कैसे कैसे पढ़ा होगा और इस किस तरीके से पढ़ना होगा, तो वो बहुत मैटर करता है।
बिल्कुल सर।
इस बार गलती मत करना।
तो आप लोग यार कमेंट करके बताइए, आप लोग प्लीज कमेंट करके बताइए कि जो जीएस है वो आपका कैसा रहा जीएस का पेपर यहाँ पे।
हाँ
अच्छा सर यहाँ पे इस पेपर को देखते हुए मैं आपसे लेवल पूछना चाहूंगा कि सर कैसा लेवल रहा है पेपर का?
हाँ, लेवल सर मॉडरेट है, मॉडरेट और थोड़ा अपर है।
अच्छा थोड़ा सा अपर है सर।
हाँ कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो रियल में बहुत बढ़िया, जैसे नर्मदा का क्वेश्चन पूछा जो एनी how कोई नहीं कर सकता, बहुत मुश्किल है इस टाइप के क्वेश्चन।
जैसे सर ये यहाँ पे I think Hindi लिटरेचर का क्वेश्चन है क्या सर ये जीवन भर?
हाँ बिल्कुल, ये जीवन भर दूल्हे के वेश में ये वाला क्वेश्चन, रजब थे गजब गयो रजब जी, ये तो वो सेंट, ये एक दूल्हा था दादू दयाल की बात करते हैं, तो ये जन्म आजीवन कुंवारे रहे थे ये, और दूल्हे के वेश में घूमते थे।
सर मुझे भी याद है थोड़ा सा ये। <laughs> अच्छा
ये खतरनाक, ये देखो ये रिपीट है और दोबारा वापस रिपीट हो सकता है, same to same, same to same. बस ये सिरवा का जो अभिलेख है ना, ये काट दो, आंसर आ जाएगा। ये बारह सौ तिहत्तर का है।
देखो भाई, तो यहाँ पे ना,
तो शिलालेख और ताम्रपत्र, पुर का ताम्रपत्र इस बार और पढ़ के जाना
तो भाई देखिए सर जो जो यार बता रहे हैं ना उसको एकदम गांठ बांध लीजिएगा। जो आपका नेक्स्ट सेशन है, नेक्स्ट सेशन में जो भी आपका एग्जाम है आपका, कल देखिए अभी मैकेनिकल वालों का है और अभी सेकंड शिफ्ट में जो डिप्लोमा वालों का पेपर है भाई, तो एकदम मतलब नॉक करके जाइएगा।
बिल्कुल।
यहाँ से क्वेश्चन देखिए आपके रिपीट हो रहे हैं, तो प्लीज यहाँ पे जो भी रिपीटेड टाइप के क्वेश्चन है उसको जरूर करके जाइएगा। और यहाँ पे सर एक और क्वेश्चन देखते हैं कि
पर्युषण पर्व, ये तो सर जैन
तो यहाँ पे देखिए मतलब कितना सिंपल सा क्वेश्चन है आपका।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ये क्वेश्चन कम से कम RSMSSB रिपीट कर चुका पचास बार, तख्त सिंह हजार बार रिपीट कर चुका, इसको तो डायरेक्ट आंसर आना चाहिए इसका जोधपुर का।
तो भाई देखिए मतलब सर ने जो जो आपको यहाँ पे बताया था डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन मतलब मिल रहा है कि अठारह सौ सत्तावन है ना जो रिवोल्ट हुआ था वहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे क्या आंसर बताया सर इसका?
और एक इनको ये कहना चाहूंगा, अगर आप RSMSSB के प्रीवियस ईयर पेपर करके जा, जाते हो और आप कोई टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करते हो तो आपका यहाँ पर बहुत अच्छा स्कोर होगा। पेपर पूरे रिपीट हुए हैं प्रीवियस ईयर के जो, हाँ ये प्रसिद्ध थिएटर वाला ये रिपीट हुआ है, विंध्यन कंगार ये रिपीट हुआ है, बहुत सारे क्वेश्चन जो सीधे रिपीट हुए हैं।
बिल्कुल सर बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिए सारे जो क्वेश्चंस हैं ऑलमोस्ट आपके रिपीटेड हो रहे हैं। देखिए यहाँ पे तो ये जो क्वेश्चंस हैं यार मतलब डायरेक्टली रिपीटेड हो रहे हैं ना।
हाँ
तो जैसा कि सर ने आपको यार समझाया भी था कि क्वेश्चंस जो है प्रीवियसली जो क्वेश्चंस है उसको करके जाइएगा। और यार फटाफट से एक बार कमेंट करके बताइएगा, आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं।
और जो भी जयपुर में हो ना, जयपुर में तो कोई बुक्स वुक्स हो तो निकाल लेना वहां से, और एक बार लास्ट के जो ना अभी रिसेंट के जो पेपर हुए हैं कम से कम आपको चार घंटे लगेंगे, और चार घंटे में मैं बोल रहा हूँ अगर रियल में ना दस क्वेश्चन ऐसे कर लोगे जो आपको बिलीव नहीं होगा, वो क्वेश्चन करके आ जाओगे।
बिल्कुल भाई, तो देखिए सर ने जो यहाँ पे बता रहे हैं ना, जो वाली बुक्स है ना, प्लीज यार उसको एक बार करके जाइएगा, क्योंकि मैंने आपको समझाया था कि यार नॉन टेक्निकली क्या है आपका बेस है।
हाँ
चालीस क्वेश्चन है यहाँ पे आपके एक सौ बीस में से चालीस क्वेश्चन आ रहे हैं यार, तो मतलब समझ सकते हैं कि नॉन टेक का सर कितना ज्यादा वेटेज है, है ना।
बिल्कुल नॉन टेक्निकल तो है ही,
और जो सिलेक्शन है कहीं ना कहीं जो आपका डिसाइड करेगा वो कौन डिसाइड करेगा, आपका नॉन टेक ही डिसाइड करेगा।
नॉन टेक
तो फटाफट से आप, आप लोग एक बार कमेंट करके बताइए कि जो आपको जीएस का लेवल था वो कैसा लगा लेवल, और आप सर ने जो सेशंस लिए वो आपके लिए कितने ज्यादा हेल्पफुल रहे। फटाफट से कमेंट कीजिएगा जिससे यहाँ पे जो दूसरे लोग हैं उनको भी गाइस देखिए हेल्प मिल पाएगी।
बिल्कुल।
चलिए आगे बढ़ते हैं सर यहाँ पे और देखते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये रमझोल किस प्रकार का लोक वाद्य यंत्र है?
वाद्य यंत्र, वाद्य यंत्र से आना तय था, कल भी था आज भी थे और आगे भी होगा, वाद्य यंत्र से होगा।
मतलब सर कल भी क्वेश्चन आए थे तो भाई कल देखिए मैकेनिकल वालों का पेपर, अभी शाम को इलेक्ट्रिकल वालों का पेपर है, तो ये तो
हाँ वाद्य यंत्र कर लो, जहां से कोई ट्रिक मिले यूट्यूब से जैसे भी हो उसको कर लो, एक नंबर आपका यहां से श्योर है।
बिल्कुल। चलिए राजस्थान आगे देखते हैं सर।
ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन राज्यपाल से आज दो क्वेश्चन आ गए। ये प्रथम रोपवे, जितने भी रोपवे जरूर देख के जाना, ठीक है। रोपवे वाला क्वेश्चन बहुत बढ़िया पूछा है।
और देखिए यहाँ पे जो राज्यपाल वाला मैं भी देख रहा हूँ कि अभी तक देखिए एग्जाम में इसी पेपर में राज्यपाल से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल गए हैं।
हाँ
तो राजस्थान का जो राज्यपाल वाला चैप्टर है ना, आप डालेंगे, आपके पास कोई भी बुक हो या फिर बाईटी पे ना कुछ भी एक ऐसा डाल दीजिए, वहां पे आपको जो क्वेश्चन इस तरीके का देखने को मिल जाएगा।
बिल्कुल, गवर्नर का अभी गवर्नर से आर्टिकल नहीं है, हो सकता है नेक्स्ट टाइम आर्टिकल पूछा जाए यहाँ से।
हाँ भाई देखिए मतलब अभी तक आर्टिकल नहीं पूछा है तो आर्टिकल
बिल्कुल, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है। ये विस्तार में अंतर कितना है ये वाला, ये तो मतलब आज जो एक पेड बैच चलता मेरा अभिमन्यु बैच, वहीं पर निकाला मैंने 43 इसका आंसर।
हम्म हम्म। देखिए भाई मतलब फोर्टी <laughs> डायरेक्टली यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं।
सर राजस्थान में तो
अच्छा इस तरीके के क्वेश्चंस का देखिए कोई तोड़ नहीं होता है ना, मतलब आता है तो सर ठीक है और नहीं आता है तो आगे बढ़िएगा, क्योंकि देखिए ऑप्शन देखिए सर 41, 42, 40 और 43 है ना, मतलब कितना ज्यादा क्लोज ऑप्शंस दे रखे हैं।
हाँ बस इतना क्लोज ऑप्शन है, क्लोज ऑप्शन है।
अगर देखिए आपको पता है तब तो ठीक है, अदरवाइज मतलब गर्दा उड़ जाएगा आप लोगों का।
हाँ
चलिए अच्छा सर अभी सर देखिए भाई मतलब क्वेश्चंस रिपीटेड हो रहे हैं आपके।
ये पठारों से क्वेश्चन आ रहे हैं, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ पिछली बार का सेम टू सेम, भारतीय रेल अनुसंधान। हम्म ये देख लो शिलालेख, ये रहा शिलालेख, मतलब
देखिए अभी बात ही कर रहे थे, मतलब सर ने यार अभी बात ही कर रहे थे कि यहाँ पे कि किस टाइप का आपको जो क्वेश्चन से मिलेंगे, और सर कह रहे थे कि सर मुझसे खुद कह रहे हैं सर शिलालेख से क्वेश्चन आएगा। और देखिए यहाँ पे आप पेपर देखा नहीं था अभी तक हम लोगों ने, और शिलालेख से क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया।
एक आ गया, दो ये हो गए, हाँ और दूसरा ये ये जो है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, जहां से बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आप परिवहन नहीं करो तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना को जरूर करके जाओ। इंदिरा गांधी नहर परियोजना बहुत अच्छे से।
अच्छा सर यहाँ पे मैं पूछना चाहूंगा कि अभी जैसे सर इलेक्ट्रिकल वालों का शाम को पेपर है और मैकेनिकल वालों का कल पेपर है, तो सर इन क्वेश्चंस को देखते हुए थोड़ा सा कुछ मतलब ऐसा गागर में सागर भरने वाला कुछ सर ब्रह्मास्त्र दे दीजिए जिससे उनका सर भला हो जाए।
हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ। देखो है ना, एक अपनी मैराथन हुई है अपने यहीं पर इंजीनियर अड्डा पे, तो वहां पर राजस्थान की मॉडर्न हिस्ट्री और इसके अलावा मैंने जो पॉलिटी पढ़ाई वो करके जाना, तो आपकी पॉलिटी और जो है ये तो हो जाएगी राजस्थान की मॉडर्न हिस्ट्री।
हाँ हाँ
इसके अलावा सिर्फ आपको शिलालेख और इसके अलावा ये जो ताम्रपत्र है ये भी लास्ट में बताई थे मैंने कि ये, ये ध्यान रखना लास्ट टाइम में, तो ये चीजें जो है आप करके जाओ। दूसरी इंदिरा गांधी नहर परियोजना और पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना। अब यहां से पक्का एक क्वेश्चन आ रहा है कि पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना क्या है, इसके बारे में।
बिल्कुल सर बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे देखिए तो नेक्स्ट है देखिए एन एच फोर्टी फोर से क्वेश्चन आ गया है सीधा सीधा, तो भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर और धौलपुर।
बिल्कुल एन एच फोर्टी परिवहन का पूछा है।
तो अगर ऑप्शन एलिमिनेट करें तो देखिए भरतपुर तो हो नहीं सकता, करौली I think sir Dholpur होगा क्या?
परिवहन के बारे में सर मुझे भी नहीं पता, ये सबसे ये मतलब है ना जिंदगी का स्टेटिक जीके का सबसे टफ टॉपिक यही है परिवहन।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं
ट्रांसपोर्ट कहाँ से निकलता है क्या, ये देखो खंभों की छतरी, छतरी से क्वेश्चन आ गया।
और ये सीताराम लालस का क्षेत्र।
सीताराम लालस बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब ये है ना। विजयदान देसा से पूछा है, ये वो जो गुप्त काल के मंदिर, चार सोमा मंदिर, अच्छे क्वेश्चन है। भेड़ों वाला पूछा है,
अच्छा सर देखिए यहाँ से ऑलमोस्ट हमने 40 क्वेश्चन देख लिए हैं।
हाँ
देखिए राणा सांगा से क्वेश्चन तो आना ही आना था, है ना, मतलब ये तो आना ही आना था क्वेश्चन।
बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा सर मैं इनको ये कहना चाहूंगा कि जो स्थिति विस्तार और भौतिक प्रदेश से थोड़ा डीप में पड़े, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा पूछा है, ये वाला क्वेश्चन, और ये जनरली हर कोई स्टूडेंट गलत करके आएगा। अनुप्रस्थ बालू का टीले, तो अगला जो है अनुदैर्ध्य, यानी वो आ सकता है, ट्रांसवर्स आ सकता है। इसके अलावा यहाँ जो इसकी इंग्लिश का ट्रांसवर्स है, तो अनुप्रस्थ यानी क्या बोलते हैं, जो टर्न क्या बोलते हैं उसको, 90 डिग्री वो बनता है वो उसको।
90 डिग्री के ऐसा मतलब पैर 90 डिग्री पे जो एंगल बनता है वो।
हाँ
अच्छा देखिए मतलब मुझे भी यहाँ पे इसका
तो अनुप्रस्थ जो है ना ये ये आपके आ गया है।
अच्छा ट्रांसफर, देखिए ट्रांसफर सैंड जो है ना, ट्रांसफर फील्ड आप लोग जानते ही हैं।
हाँ
तो
तो दूसरा सैंड ड्यून आ सकता है आपके पेपर में, बरखान, बरखान टाइप से पूछा जा सकता है।
देखो पल्लवी यहाँ पे सर जो जीएस का बता रहे हैं ना, उस तरीके से आप जीएस को कर लीजिए। बाकी जो टेक्निकल है, टेक्निकल का मैं अभी आपको बताऊंगा और आप खुद आंखों से देखना यहाँ पे कि जो कितने क्वेश्चन हैं वो आपके फंसे थे।
हाँ बिल्कुल।
तो अभी आपका सेकंड शिफ्ट में पेपर था पल्लवी या फिर अभी हो चुका है आपका?
महाराणा सांगा का तो मेवाड़ जो है, मेवाड़ से बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं, मेवाड़ से, मेवाड़ से भी बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं।
तो यहाँ पे देखिए चालीस क्वेश्चन है, ये हो चुके हैं।
और ये आज का सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन पता नहीं कहां से लेके आते हैं जो मतलब अपने आप में अलग है। भगत आंदोलन शीर्षक के नाम से पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब टॉप स्टार है। अब ये देखना, ये हजारों बार रिपीट होगा ये वाला क्वेश्चन।
अच्छा राजस्थान में देखिए कौन सा उर्वरक खनिज है भाई, तो देखिए इस तरीके के जो क्वेश्चन है वो उसको देख लीजिएगा।
जो अच्छे क्वेश्चन आ जाते हैं उनको बार बार रिपीट करते हैं।
तो अच्छा सर यहाँ पे हमने 40 क्वेश्चन लगभग देख लिए हैं।
हाँ
अब सर यहाँ पे अगर मैं एक लेवल आपसे पूछूं राजस्थान जीएस का, तो सर मॉडरेट, एवरेज या फिर टफ क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल सर,
और जो
टफ में तो तीन चार क्वेश्चन आएंगे, मॉडरेट है और नॉर्मल ठीक ठाक है, लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं वो तो बोलेंगे सर आपको बहुत ये वो ठीक है, तो मतलब हाँ इंजीनियर के हिसाब से मॉडरेट है थोड़ा सा अच्छा, मतलब लेवल काफी अच्छा है, अच्छा लेवल है पेपर का, जैसा आना चाहिए था वैसा।
नहीं बिल्कुल सर, यहाँ पे इंजीनियर्स के मतलब एक व्यू से बताइएगा।
पिछली बार भी ऐसे ही था, इस बार भी ऐसा ही है।
हाँ हाँ। तो गाइस देखिए मैंने यार बताया भी था आप लोग आप लोगों को बताया भी था कि यहाँ पे जो पेपर है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है जीएस का, और जो टेक्निकल है वो आपका सिलेक्शन डिसाइड करता है आपका, ठीक है।
हाँ
तो यहाँ पे देखिए अब फटाफट से यहाँ पे जो टेक्निकल है उसको देख लेते हैं। तो टेक्निकल पे सबसे पहले बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे देखिएगा 440 kV transformer has a core loss आपको दे रखे हैं और फुल लोड कॉपर लॉस दे रखे हैं। The efficiency portion of the full load, भाई मतलब ये क्वेश्चन बताओ यार, मतलब यहाँ पे जितने भी लोग देख रहे हैं मैंने कितने बार करवाया था ये वाला क्वेश्चन। यहाँ पे मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए आपको क्या पूछा है, यहाँ पे सिंपल आपको जो मैक्सिमम एफिशिएंसी है, तो मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए आपको क्या पूछा था यहाँ पे देखिए सिंपल आपको क्या होता है मैक्सिमम एफिशिएंसी के square root of core loss divided by I square R loss, ऐसा ना, मतलब बताइए कितने बार नहीं है मैंने आपको जो क्वेश्चन है वो करवाया था ना, बहुत बार ये क्वेश्चंस करवाया था आपको। तो देखिए सारे के जो मैंने आपको सेशंस करवाए थे वो डायरेक्टली यहाँ पे आपको दिख रहा है। ये देखिए again in AC rotating machine the generated EMF, देखिए ये क्वेश्चन मतलब कितने बार करवाया था कि कोई भी जो आपका वोल्टेज होता है ना, आपका मशीन ट्रांसफार्मर कोई भी जो आपका जनरेटेड वोल्टेज होगा वो हमेशा अपना जो मेन फ्लक्स है, मेन फ्लक्स है कहां पर होगा, हमेशा 90 डिग्री की लैगिंग पोजीशन पे होगा। कहां पर होगा, हमेशा लैगिंग पोजीशन पे होगा, है ना। ये क्वेश्चन देखिए सेम मतलब जो सेशंस थे, मतलब आप लोग ये मत सोचना कि यार पेपर मैंने सेट किया है। तो यहाँ पे देखिए अभी तक दो क्वेश्चन देखे, इनका जो लेवल है वो क्या है आपका ओके ओके लेवल है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, option C is the right option, lags by 90 degree, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से यहाँ पे ना। तो यहाँ पे देखिए यार मतलब थोड़ा सा वेट कीजिएगा, इस पे लिख नहीं पा रहा किसमें इसको खोलना है।
तो यहाँ पे जस्ट गाइज एक मिनट वेट कीजिएगा। ओके चलिए तब तक आगे देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए थ्री फेज फीडर का जो फीडर का प्रोटेक्शन है वो पूछा गया है। तो भाई देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सारे क्वेश्चंस थे वो मतलब डायरेक्टली आपको बताए थे। और यहाँ पे देखिए कंट्रोल सिस्टम का क्वेश्चन आया है। तो यहाँ पे देखिए कंप्यूटर बाबा थोड़े से नाराज हो गए हैं ना। सो कंप्यूटर बाबा को थोड़ा सा जल्दी से फटाफट से देख लेते हैं टेलीग्राम में।
कट करो।
तो जस्ट अ वेट गाइस, थोड़ा सा एक मिनट आपको, क्योंकि मुझे सॉल्यूशंस भी देना है साथ में ना, इसलिए यहाँ पे देखिए जो सॉल्यूशंस देना है इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे इसको रीओपन कर लेते हैं फटाफट से। ओके, तो यहाँ पे देखिएगा, हम्म, इसको फटाफट से जूम कर देते हैं और ये ओके चलिए। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिकल का जो पेपर है इसको देखते हैं। अच्छा इसमें क्लियर नहीं दिख रहा है बिल्कुल भी। ओके now चलिए, तो ये गिरधारी सर ने देखिए आपको बता ही दिया था ये वाला, तो तो फटाफट से जो इलेक्ट्रिकल है इसको देख लेते हैं और यहाँ पे जो कट ऑफ है उसको प्रिडिक्ट करेंगे कि कितना जो यहाँ पे कट ऑफ है वो रह सकता है आपका। तो I hope जो जीएस वाला पोर्शन है वो आप लोगों का अच्छा रहा होगा, है ना। और जो सेकंड शिफ्ट में जा रहे हैं वो एक बार यहाँ पे जो क्वेश्चन है उनको देख के जाएं कि आपके जो क्या क्या क्वेश्चन है वो आपके पूछे गए। तो यहाँ पे देखिए इस वाले क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा, राइट ऑप्शन देखिए यहाँ पे। तो मैंने आपको ये चीज सारी चीजें बताई थी यहाँ पे। सो देखिए कोई भी जो फ्लक्स है आपका, कोई भी आपका जो फ्लक्स है वो हमेशा अपने ही ये आपका हो गया मेन फ्लक्स, और जो यहाँ पे 90 डिग्री है, 90 डिग्री पे आपका जो ईएमएफ है अपने ही फ्लक्स से हमेशा कहाँ मिलता है, 90 डिग्री लैगिंग पोजीशन पे मिलता है ना। तो मतलब सिंपल टाइप का क्वेश्चन है कि बहुत ज्यादा कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है यहाँ पे कि बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन हो आपका। और यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिग्नल फ्लो डायग्राम से है ना, तो सिग्नल फ्लो डायग्राम से पूछा क्या गया है यहाँ पे, देखिए डेल्टा पूछा गया है, गलती मत कर देना, यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन नहीं पूछा गया है, क्या पूछा गया है, सिर्फ आपका जो डेल्टा है वो पूछा गया है। तो डेल्टा क्या होता है, one minus non touching loop, sorry one minus आपके जो इंडिविजुअल लूप गेन है वो प्लस नॉन टचिंग लूप। तो यहाँ से सिंपल देख लीजिएगा, यहाँ पे देखिए मतलब ये क्वेश्चन मतलब कितने बार रिपीट हुआ है, ईएससी का क्वेश्चन है। तो मैंने आप लोगों को भी समझाया भी था कि अगर आप राजस्थान जेईएन का डिग्री वाला पेपर देने जा रहे हैं तो ये जो क्वेश्चन देखिए डायरेक्टली कहाँ से रिपीट हुआ है आपका, प्रीवियसली जो आपका ईएससी का पेपर है ना, ईएससी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है ना, देखिए उसका मतलब एग्जैक्टली क्वेश्चन कॉपी कर दिया गया है, है ना। तो आपको ये चीज कितने बार समझाई थी कि जो क्वेश्चन है वो आपका कॉपी भी हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से और देखते हैं यहाँ पे नाउ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे the voltage at two end of the line is 132 kV and its reactance आपको दे रखा है, the capacity of the line. तो भाई किसका क्वेश्चन है, सर्ज इंपिडेंस लोडिंग का क्वेश्चन है, मतलब इसका तो देखिए पक्का गर्दा उड़ा दिया होगा आप लोगों ने। और ये जो क्वेश्चन है मैंने आपको कितने बार करवाए थे, यहाँ पे आप लोग खुद कमेंट करके बताइएगा प्लीज कि ये वाला जो क्वेश्चन है वो एनालिसिस कि जो आपका क्वेश्चन है ये कितनी बार मैंने आपको बताया था, nothing but surge impedance loading. तो यहाँ पे बताइए जो आपका सर्ज इंपिडेंस लोडिंग है सिल क्या होता है आपका, nothing but V L square divided by Z, और जेड की जगह पे यहाँ के क्या दे रखा है रिएक्टेंस। तो सिंपल क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए 132 स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्स कितना है आपका 40। तो बस यहाँ से जो आंसर है वो निकाल लीजिएगा। तो देखिए अभी तक जो मैंने आपको सेशंस करवाए थे गाइज, आप लोग यहाँ पे प्लीज कमेंट करके बताइएगा कि आपको कितना ज्यादा वहां पे जो एडवांटेज है ये देखने को मिला है आपको क्वेश्चंस में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपके क्या कह रहे हैं। देखिए नेक्स्ट आपका सुपरपोजिशन थ्योरम है ना, तो देखिए सुपरपोजिशन थ्योरम मतलब इससे ज्यादा सिंपल कुछ हो सकता है क्या? तो यहाँ पे देखिए सुपरपोजिशन थ्योरम से क्वेश्चन, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको क्या समझाया था, क्या समझा के भेजा था कि एग्जाम में अगर सुपरपोजिशन लिखता है तो भाई देखो उसको लिखने दो, है ना। आपको क्या करना है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना, आपको सिंपल यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे सिंपल एक नोड वोल्टेज मान लेना है, ठीक है। नोड वोल्टेज we मान लोगे और यहाँ से जो करंट है वो आप आसानी से निकाल लोगे, ठीक है। तो यहाँ का देखो वोल्टेज दे रखा है, यहाँ का वोल्टेज दे रखा है, सिंपल एक नोड इक्वेशन लगाई और यहाँ से आंसर है उसको पा लीजिएगा। और या फिर अगर सुपरपोजिशन से करना चाहते हो सिंपल क्या कीजिएगा, एक बार इसको वोल्टेज सोर्स को हम क्या करते हैं एक्टिवेट करेंगे तो करंट को डीएक्टिवेट कर देंगे। यहाँ पे दो सोर्स, अच्छा दोनों ही आपके वोल्टेज सोर्स दे रखे हैं, तो एक बार 5 वोल्ट को एक्टिवेट कीजिएगा और एक बार 10 वोल्ट को एक्टिवेट कीजिएगा और यहाँ पे जो रिजल्टेंट आई उसको निकाल लीजिएगा, ठीक है। चलिए नाउ यहाँ पे देखिए मॉड्यूलेशन के भी क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि जो आपका इलेक्ट्रिकल में भाई उन्होंने देखिए कम्युनिकेशंस पूछा था, है ना, कम्युनिकेशंस पूछा था ना, ओके। तो कम्युनिकेशन से देखिए जो क्वेश्चन है वो आपके डायरेक्टली यहाँ पे देखे जा रहे हैं, ठीक है।
तो देखो पल्लवी यार जीएस के लिए मैंने आपको बताया भी था कि देखिए जीएस तो मैं आपको पढ़ा नहीं सकता, टेक्निकल की मैंने आपसे पूरी गारंटी ली थी कि टेक्निकल को मैं आपका मतलब जो गर्दा है वो उड़ा ही दूंगा आपका, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो नॉन टेक है, नॉन टेक पे आपको मेहनत देखिए आपको अपने ही एंड पे करनी थी। और अभी भी देखिए जो लास्ट टाइम अभी गिरधारी सर ने बताया कि जो कुछ बुक्स हैं या फिर जो उनका मैराथन वाला क्लास है ना, उसको एक बार देख लीजिएगा, वो आपको काफी हेल्प करेगा। ओके चलिए, तो यहाँ पे देखिए टू पोर्ट नेटवर्क का क्वेश्चन दे रखा है आपको कि when one port of two port circuit short circuited I one और we to दे रखा है, which one of the following is true. Simple यहाँ पे क्या कीजिएगा, जो वाई पैरामीटर उसकी इक्वेशन रखिएगा, इक्वेशन से कंपेयर कर लीजिएगा और यहाँ पे जो आंसर है वो आपको मिल जाएगा। ओके, अब देखिए ये सिंपल क्वेश्चन, इससे ज्यादा सिंपल क्वेश्चन कुछ हो सकता है क्या? क्वेश्चन नंबर 53 को देखिएगा, कितना ज्यादा सिंपल क्वेश्चन आपका ये आया हुआ है। पावर फैक्टर पूछा है ना, तो यहाँ पे देखिए जो पावर फैक्टर है कॉस फाई, कॉस फाई क्या होता है, सिंपल आर वाई जेड है ना। तो यहाँ पे देखिए आर का वैल्यू कितना हो गया 20, so R is nothing but 20, Z कितना हो जाएगा आपका 20 स्क्वायर प्लस अगेन 20 का स्क्वायर। तो बस यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिए, आंसर जो है आपके पास में आ जाएगा, ठीक है ना। ओके आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन मतलब आप लोग प्लीज मुझे बताइए कि मैंने आपको ये क्वेश्चन कितने बार बताया था, कमेंट करके बताइए फटाफट से कि ये वाला जो क्वेश्चन है ना कि सेकेंडरी ब्रेकडाउन अकर्स इन, ये आपको क्लास में कितने बार करवाया था। यहाँ पे देखिएगा मॉसफेट बीजेटी बोथ, तो कितने बार बताया था कि आपका इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, बीजेटी, because BJT का क्या होता है, निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, इसीलिए यहाँ पे जो बीजेटी इसमें क्या होगा आपका जो आ, सेकेंडरी ब्रेकडाउन प्रॉब्लम है वो देखने को मिलती है। और इसकी देखिए जो प्रॉपर आंसर वर्क की है वो अड्डा 24/7 के जो ऐप है उस पर अपलोड कर दी जाएगी आपको क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक। तो अभी तक जो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चंस का लेवल आपको दिख रहा है वो कैसा दिख रहा है, एक बहुत ही मॉडरेट सा जो लेवल है वो आपको दिख रहा है ना, मतलब क्वेश्चन तो आप हाई नहीं कह सकते। तो यहाँ पे देखिए ना electronic ohm meter op amp is use for, तो देखिए यहाँ पे सारी चीजें आपको मतलब ये एग्जाम में करवाया गया था मैंने आपको। नो लोड करंट का देखिए क्वेश्चन डायरेक्टली रिपीट हुआ है, मतलब ये तो अभी एक दिन पहले ही करवाया था यहाँ पे ना। यहाँ पे देखिए पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, तो यहाँ पे बताया भी था कि भाई देखो आप डिग्री वालों को पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पूछा ही जाएगा। और ये जो क्वेश्चन था वो मैंने आपको सेशन में कराया भी था कि अगर यहाँ पे सिंगल फेज आपका ब्रिज इन्वर्टर है can operate in a load commutation mode in case of, तो यहाँ पे देखिए लोड कम्यूटेशन है ना, लोड कम्यूटेशन का मतलब होता है कि जो लोड पैरामीटर है वो आपके कम्यूटेशन में क्या करे, सपोर्ट करे। कम्यूटेशन is what, आपका जो थायरिस्टर है उसको ऑन स्टेट से ऑफ स्टेट में ले जाना। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, R L C under damped. यहाँ पे अंडर डैम्ड आपका जो है लोड होना चाहिए, तभी क्या होगा यहाँ पे आपका जो पैरामीटर है आपके आरएलसी वो कम्यूटेशन को क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए ये आपका ट्रांसफर फंक्शन आपका अगेन पूछा गया। यहाँ पे देखिए कंट्रोल, देखिए the angle condition in a root locus is given by, भाई इससे ज्यादा सिंपल और क्या हो सकता है कि mod of G S H S H one eighty plus minus plus minus होना चाहिए। यहाँ पे ऑल नो इश्यू, कोई प्लस नहीं दिया गया तो क्या हो जाएगा, A is the right option हो जाएगा आपका, ठीक है। मतलब ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, ये तो मतलब देखने वाले क्वेश्चन है कि आंसर मतलब क्वेश्चन देखो और जो आंसर है वहां पे टिक करो और आगे बढ़िएगा, ठीक है। चलिए और फटाफट से यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो देखते हैं हम लोग। देखिए मेसन्स गेन फॉर्मूला <laughs> मतलब मेसन्स गेन फॉर्मूला यहाँ पे सिंपल पूछा है, जी के क्या रिप्रेजेंट करता है, nothing but gain of the kth forward path, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, is the right option, ठीक है। तो देखिए सिंपल मतलब जो क्वेश्चन है आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही सिंपल सिंपल जो क्वेश्चन है वो पूछा गया। देखिए ये वाला क्वेश्चन फटाफट से कमेंट करके बताइए, ये वाला क्वेश्चन सेशन में मैंने आपको कितने बार करवाया था, क्रीपिंग एरर, ये जो आपका यहाँ पे जो सिंगल फेज टाइप आपका जो एनर्जी मीटर है जो कि यूनिवर्सल घरों में यूज होता है बिलिंग के लिए, ये कितने बार मैंने आपको नहीं करवाया, तो फटाफट से आप लोग यहाँ पे सेशन में कमेंट करके बताइएगा कि क्या होगा। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे over compensation, over voltage and vibration, सारे का सारा यहाँ पे जो ऑप्शन है वो सही है, so D is the right option. ये देखिए एग्जैक्टली क्वेश्चन मैंने आपको वहाँ पे जो सेशन था वहाँ पे करवाया था। तो गाइज रियली आप सब लोगों के लिए अगेन प्रे करता हूँ जिनका हो चुका है और जिनका होने वाला है कि जो सेशन से आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे हेल्पफुल रहे होंगे और जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली निकल के यहाँ पे आ रहा है। आगे देखते हैं यहाँ पे, सो, यहाँ पे देखिए a feedback system is stable if the number of zeros of the characteristic equation in the right half of the S plane. भैया अगर सिस्टम हमारा स्टेबल है तो राइट हाफ जो आपका आरएचएस है, आरएचएस में आपका एक भी पोल और जीरो नहीं होना चाहिए। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. एक भी आपका पोल और जीरो हमारा आरएचएस में लाई नहीं करना चाहिए, अदरवाइज सिस्टम कैसा हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो I hope guys आप यहाँ पे जितने भी लोग देख रहे हैं वो एकदम मतलब गर्दा उड़ा के आए होंगे और जो एक सीट है यार उसको पक्का कर लेंगे यहाँ पे। तो ऐसे मतलब यहाँ पे जितने भी अभी तक मैं क्वेश्चन देख रहा हूँ कि 80% से भी मतलब इनफैक्ट 90% तक जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली आपके कहाँ से दिख रहे हैं, सेशन से दिख रहे हैं आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे और देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो बोडे प्लॉट का क्वेश्चन है। Bode plot consist of two separate plots, one which consist of, तो देखिए जो बोडे प्लॉट है आपको पता ही है आपका लॉगरिथमिक प्लॉट है, आपका मैग्नीट्यूड वर्सेस फेज एंड आपका मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन जो आपके सामने हो जाएगा 20 लॉग 10 वर्सेस लॉग ओमेगा। तो देखिए ए ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, so A is the right option, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये सारे जो क्वेश्चन है वो आपको करवा चुके हैं।
Now next यहाँ पे देखते हैं कि क्या होगा आपका। देखिए कम्युनिकेशंस के क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे दे रखे हैं, तो आ, मैंने बोला था कि यहाँ पे जो क्वेश्चन है देखिए इस तरीके के जो कि transmission bandwidth of AM signal, जो आपका एएम सिग्नल है उसका क्या बैंडविड्थ होगा। तो देखिए ये ट्रांस उसके बेसिक्स के क्वेश्चन है ना, आपके जो क्वेश्चन है वो कैसे आपके बेसिक क्वेश्चन है आपके कम्युनिकेशन के। तो अगर आपने थोड़ा सा भी देख लिया होगा ना तो आपका जो पेपर है वो यहाँ पे ज्यादा क्वेश्चन तो नहीं दिख रहा है कम्युनिकेशन के, एक दो एक दो क्वेश्चन दिख रहे हैं आपके, बट स्टिल यहाँ पे देखिए एक एक क्वेश्चन सिलेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे, ये देखो लल्लू राम सा क्वेश्चन पूछा गया है, द पर यूनिट इंपिडेंस है ना। तो पर यूनिट इंपिडेंस आपको पता ही है क्या होता है आपका, सिंपल आपका ओम, यानी कि यहाँ पे जो पर यूनिट वैल्यू है वो क्या हो जाएगा आपका Z ohm divided by Z base. लेकिन यहाँ पे ध्यान रहे किसका पूछा गया है, थ्री फेज है ना, थ्री फेज, ये यहाँ पे मत भूल जाना किसका पूछा गया है, थ्री फेज का। तो यहाँ पे आंसर गलती से भी गलत ना कर दें, ठीक है। सो एनीवे यहाँ पे देखिए तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, आ, अच्छा यहाँ पे ठीक है, नो इशू, कुछ मतलब दे ही नहीं रखा है आपका, थ्री फेज का भी सेम ही दे रखा है। So Z per unit nothing but आपका M, sorry A is the right option not B. तो आपका राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is the right option, MVA divided by KV base का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बेसिक से जो क्वेश्चन है ना वो क्वेश्चंस आपके पूछे गए यहाँ पे, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं दिख रहा कि बहुत ज्यादा आपको कोई भारी भरकम क्वेश्चंस पूछा गया। तो देखिए यहाँ पे जीरो सीक्वेंस की बात कर लेते हैं, zero sequence current of generating four line to ground fault आपको कितना दे रखा है, द करंट न्यूट्रल. तो भाई मतलब मुझे बताओ यार, ऐसा लग रहा है कि मतलब सारा का सारा जो पेपर है ना वो कहाँ से उठ के आ गया आपका, कि जो मैंने आपको सेशंस कराए थे वहां से आ गया। तो आपको पता है कि जो न्यूट्रल करंट है आपका, न्यूट्रल करंट क्या होता है आपका, three times of zero sequence current है ना, ये होता है। तो बस सिंपल मल्टीप्लाई कर दिए यहाँ पे थ्री से, और जो राइट ऑप्शन है वो आपके सामने आ जाएगा, that is the C is the right option. देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन जो है पूछा गया है। ओके आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए the maximum current during the slip test on a synchronous machine the armature MMF align. यार मतलब समझ नहीं आ रहा है कि मतलब क्या कहूँ, मतलब शब्द नहीं आ पा रहे हैं कि ये जो आपको देखो मैंने मशीन का जो सेशन लिया था वहां पे ये सारे क्वेश्चन कराए थे। तो जो स्लिप टेस्ट है ना, स्लिप टेस्ट में मतलब आपको देखो सिंपल सा पता है कि जो क्यू एक्सिस है, क्यू एक्सिस में आपको जो एम एम सॉरी जो आपका करंट है वो क्या होता है, आपको मैक्सिमम मिलता है। तो यहाँ पे देखिए एक्स डी स्लिप टेस्ट किसके लिए करते हैं, एक्स डी और एक्स क्यू के लिए। तो एक्स डी में क्या होता है आपका जो डायरेक्ट एक्सिस रिएक्टेंस है उसमें आपका maximum voltage divided by minimum armature current है ना। और जो आपका एक्स क्यू है, एक्स क्यू में क्या होता है आपका minimum voltage divided by maximum current है ना। देखिए मतलब डायरेक्टली जो क्वेश्चन है वो आपको सेशन से दिख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बता भी रहे हैं आपके प्रियंका और Pallavi, Sohini, <laughs> thank you so much. आप लोगों के लिए जो एफर्ट्स हैं आगे जितने भी आने वाले एग्जाम्स हैं हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और फटाफट से।
तो यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया आपका, देखिए ग्रेडेड इंडक्टर, ये आपका कम्युनिकेशन का क्वेश्चन है भाई। ऑटो ट्रांसफार्मर का क्वेश्चन पूछा गया है ना, the fraction of power transferred inductively. तो देखिए मतलब यार मुझे बताइए, यहाँ पे बताइएगा आप फटाफट से कि जो आ, इसका जो आंसर है आपका क्या होगा, मतलब ये एग्जैक्टली सेशन में से आया है कि नहीं आया, ये बता दीजिए, एग्जैक्टली सेशन में से आया कि नहीं आया। V one minus V two divided by V one C is the right option है ना, ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया आपका, पूछा गया कि नहीं पूछा गया है ना, डायरेक्टली ये जो क्वेश्चन है वो आपका सेशन में से पूछा गया है। तो कितने बार मतलब ये जो क्वेश्चन है वो आपको बताया गया है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए ये वाला भी देखिए सेम क्वेश्चन एक और दिख गया, मतलब कांट बिलीव यार कि यहाँ पे इतना ज्यादा जो क्वेश्चन है वो सेशन से ही रिपीट हो रहे हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन फोर अल्टरनेटर, यार प्लीज कमेंट करके बताइए, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको मतलब सेशन में एग्जैक्टली बताया था ना, और यहाँ पे बताया भी था कि ये जो फोर है ना, फोर, इसको प्लीज यहाँ पे अंडरलाइन कर लेना, मतलब ये सेम शब्द मैंने अपने सेशन में कहे थे। तो यहाँ पे देखिए चार अल्टरनेटर है जिसका कितना दे रखा है, ट्वेंटी परसेंट जो है आपको दे रखा है। तो यहाँ पे आपका जो फॉल्ट एमवीए है वो पूछा ना, तो क्या हो जाएगा one upon X equivalent into base MVA. लेकिन अगर यहाँ से आपने गलती ये की होगी कि यहाँ पे जो चार अल्टरनेटर है इसको अगर निग्लेक्ट किया होगा तो पक्का आपका गर्दा उड़ गया होगा। तो यहाँ पे देखिए एक्स इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा। सो ट्वेंटी है ना, तो चार कितने हैं आपके, चार आपके पैरेलल में लगे हैं, तो यहाँ से ट्वेंटी का एक्स इक्विवेलेंट ये होगा, कितना आ जाएगा आपका फाइव। बस अब आपका जो सॉल्व हो गया आपका, तो one upon five into base MVA कितना है आपका फाइव जो है आपको वो दे रखा है। तो यहाँ से जो और इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो आंसर है वो आपका निकल आएगा, ठीक है। तो सिंपल ये करना है बस, यहाँ पे इसको निग्लेक्ट अगर जिसने किया होगा, डायरेक्ट अगर ट्वेंटी लेके कर दिया होगा तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। तो देखिए फॉल्ट का क्वेश्चन पूछा गया, सिंपल है ना, और यहाँ पे इन्वर्टर का क्वेश्चन है कि single phase full bridge voltage source inverter है जा inductor L as a load, ठीक है, for a constant source voltage the current through the inductor is. तो देखिए भैया आपको आपको क्या दे रखा है, इंडक्टर प्योर लोड आपको प्योरली इंडक्टिव दे रखा है ना, सो ट्रायंगुलर, मतलब ये सारे क्वेश्चन देखिए सुपर कंडक्टिविटी ऑब्जर्व्ड भाई, मतलब ये क्वेश्चंस डायरेक्टली आपको सारे के सारे देखिए करवाए गए थे। सो यहाँ पे देखिए the EMF equation of DC machine, तो क्वेश्चंस यहाँ पे देखिए गाइस बेसिक लेवल के पूछे गए। जो यहाँ पे ईएमएफ इक्वेशन है वो क्या होता है आपका P phi N Z into sixty A, ये होता है आपका, है ना। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सिंपल जो आपका क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पे इसकी जो प्रॉपर एक्सप्लेनेशन की है वो यहाँ पे साइट पे अपलोड कर दी जाएगी आपकी। तो यहाँ पे देखिए आरएलसी सर्किट में ओमेगा पूछा गया है, मतलब सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो सेशन से आए। ओमेगा इक्वल टू क्या होता है, one upon square root of L C, है ना। बस ये तो करना है यहाँ पे, बस वैल्यू एल और सी की पुट कीजिएगा, यहाँ से जो आंसर है वो निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए जो सारे के सारे क्वेश्चन है आपके बेसिक्स लेवल के हैं और कहीं ना कहीं सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे करवाए गए हैं आपके सेशंस में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे।
और हिंदी इंग्लिश दोनों में ही पेपर है आपका। देखिए नाइक्विस्ट का क्वेश्चन है वो दे रखा है यहाँ पे, स्टेबल और अनस्टेबल पूछा गया है। यहाँ पे देखिए कम्युनिकेशंस के मैं देख रहा हूँ कि कम्युनिकेशंस के क्वेश्चंस जो है वो काफी अच्छे पूछे गए हैं ना। आप देख रहे हैं कि जो कम्युनिकेशन है वो अच्छे पूछे गए हैं, लेकिन जो डिप्लोमा वाले उनको कम्युनिकेशंस जो है वो नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए तो एनीवे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे जो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर है ना, ये मैंने आपको कितने बार नहीं करवाया होगा। जो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर है क्या होता है आपका, nothing but fault current divided by यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका pickup current I P K into C T ratio, ठीक है, ये हो जाएगा। ओके गाइस, तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं आपके ऑलमोस्ट आपके यहाँ पे मॉडरेट टू कुछ एक जो क्वेश्चंस है वो जैसे टोटल आपके 80 क्वेश्चन है तो 80 में से लगभग जो 10 से 15 क्वेश्चन है वो काफ़ी अच्छे लेवल के हैं, जिसमें जो कम्युनिकेशन है उसको इंक्लूड अगर कर दिया जाए तो बाकी यहाँ पे जो पेपर है आपका तो कैसा रहेगा आपका मॉडरेट, ठीक है, मॉडरेट लेवल का जो पेपर है वो आपका रहा है आपका, ठीक है। टफ तो बिल्कुल भी नहीं कहा जाएगा, और ऐसा नहीं है कि मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बोल रहा हूँ कि पेपर जो है आपका वो मॉडरेट रहा है। और देखिए यहाँ पे अगर एक कट ऑफ की बात की जाए आउट ऑफ 120 है ना, तो जितना अभी तक आप लोगों ने फीडबैक दिया है देखिए तो नेगेटिव मार्किंग भी है आपका, है ना, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट जो कट ऑफ रहेगा वो जनरल के लिए 90 रहेगा, है ना, 90 प्लस जो कट ऑफ है वो आपका जनरल के लिए रहने वाला है। और अभी मैं बता दूं ये जो अभी कट ऑफ है अभी बहुत ही कम फीडबैक आया है, तो जितना फीडबैक आया उसी के बिहाफ में बताया जा रहा है आपका। जितना ज़्यादा फीडबैक आएगा जो कट ऑफ की एनालिसिस है उतनी ही बहुत अच्छी हो पाएगी, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके भी बताइएगा ऑफलाइन की कितने किसने अटेम्प्ट किए हैं, उसी हिसाब से यहाँ पे जो फीडबैक है वो प्रेडिक्ट किया जाएगा। टिल now हमारे पास जितने भी रिस्पॉन्स आए हैं 92 आपका 95 रख लीजिए ना, 95 प्लस है ना, ये कट ऑफ आपका जो है वो जा सकता है, 95 जो प्लस है वो कट ऑफ आपका जा सकता है 95 प्लस जनरल के लिए, ओके। और बेस्ड ऑन कि आपका जो फीडबैक है वो कैसा आ रहा है, तो जैसे जैसे फीडबैक आएगा, लेकिन अगर मैं एक ओवरऑल देखूं मेरे हिसाब से जो पेपर आपका जिस तरीके से रहा है, नेगेटिव मार्किंग भी रहा है, तो ऑलमोस्ट आपका जनरल कैटेगरी के लिए 100 आपका जो 100 के आसपास है ना, ये जो कट ऑफ है वो आपका जाना चाहिए। बाकी let's see क्या होता है, शाम तक यहाँ पे और ज्यादा फीडबैक आएगा तो एग्जैक्टली यहाँ पे जो एनालिसिस है आपकी कि कितनी कट ऑफ जा सकती है वो देखेंगे। लेकिन अगर यहाँ से आपके 100 प्लस जो मार्क्स बन रहे हैं अगर किसी के भी, तो आप सेफ स्कोर में है, ठीक है, 100 प्लस अगर बन रहा है तो सेफ स्कोर में आप चले जाएंगे, ओके। तो और बाकी लोग यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हैं। तो देखिए अभी जितने भी लोग जा रहे हैं ना एग्जाम के लिए, यहाँ पे आपके दो जो राजस्थान का सीरीज डला होगा उस सीरीज को देख लीजिएगा एक बार। जो लास्ट के 3-4 वीडियो हैं, एक तो जो रिवीजन वाला है पावर सिस्टम का और मेजरमेंट का रिवीजन वाला वीडियो देख लीजिएगा, और जो आपका एक और यहाँ पे जो 60 क्वेश्चन है ना, 60 मिनट है ना, उस वाले वीडियो को देख लीजिएगा लास्ट टाइम में, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपका, ठीक है। तो गाइज वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, ओके। बाकी आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि बाकी सारे लोगों का पेपर जो है कैसा रहा। I know अभी आप सारे लोग पेपर से निकले होंगे, है ना, ट्रेन पकड़ रहे होंगे, कुछ खाने पीने का देख रहे होंगे। सो गाइज देखिए यहाँ पे जो जितने भी मैंने क्वेश्चंस देखे तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि जो सेशंस लिए हैं, सेशन से बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो रिपीट आए। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा जिससे जो इन्फॉर्मेशन है ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों को पहुंच पाए। एंड I hope guys आप सब लोगों के लिए प्रे है कि ईश्वर आपके लिए इस बार कुछ बहुत ही अच्छा करे। So thank you so much everyone.